नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम Chakshu Publication के Jharkhand b.ed के 2022 एंट्रेंस एग्जाम के एक बहुत ही अच्छे बुक का हम रिव्यू करेंगे और इस बुक के अंदर कंप्लीट सिलेबस को कवर किया गया है। ये आप बुक देख सकते हैं कि एक स्टडी गाइड है। इस बुक के माध्यम से आपको ये पता चलेगा कि आपको स्टडी कैसे करना है, तैयारी कैसे करना है, हर एक पहलू को इस बुक में ध्यान दिया गया है। ठीक है, तो Chakshu Publication का दोस्तों ये बुक है, 2022 का न्यू एडिशन है। ठीक है, इस बुक के अंदर आप देख सकते हैं कि 2000 से ज़्यादा 2000 से ज़्यादा आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। प्लस में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो कि 2019 का है डिटेल सॉल्यूशन के साथ मिल जाएगा। और जो 2000 क्वेश्चन है आपको डिटेल सॉल्यूशन के साथ इस बुक के अंदर दिया गया। और ये बुक दोस्तों अदर बुक से कंपेयर करें तो बेहतर बुक है। ठीक है, अच्छा बुक है। और ये आपको लोकल मार्केट है, आपके ऑनलाइन मार्केट और लोकल मार्केट दोनों जगह उपलब्ध हो जाएगा। ठीक है, ये बुक है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां से परचेज कर सकते हैं या फिर आप अपने लोकल मार्केट से भी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। Chakshu Publication के दोस्तों और भी बुक आते हैं, इनके बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले इस बुक को हम देख लेते हैं। ठीक है, तो इस बुक के हम पहले कंटेंट को देखते हैं, अंदर आपको कैसा कंटेंट देखने को मिलेगा। तो ये पहला पेज है, पहले पेज में कुछ बेसिक जानकारी दिया गया है। S R R publication, Chakshu publication के नाम से ये बुक आपको मार्केट में मिल जाएगा। Chakshu Publication Jharkhand B.Ed 2022 study guide आप बोलिएगा, स्टडी गाइड के नाम से ये बुक आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ आप देखिएगा पहले पेज में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं दिया गया, इनके एड्रेस के बारे में बताया गया है कि ये पब्लिकेशन आगरा का है। और यहाँ पे आप जब देखेंगे, ठीक है, यहाँ पे जब आप देखेंगे विषय सूची इंडेक्स देखिएगा तो इंडेक्स में सबसे पहले Jharkhand b.ed के प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व किया गया। 8/6/2019 को Jharkhand b.ed का प्रीवियस ईयर एग्जाम हुआ, प्रीवियस ईयर जो एग्जाम हुआ था 2019 में हुआ था। और यहाँ पे नीचे दिया गया है भाग 1, भाग 2, भाग 3 और भाग 4, मतलब चार भागों में इस बुक को डिवाइड किया गया है। भाग 1 में Hindi है, Hindi में आप देख लीजिएगा Hindi में कौन-कौन से टॉपिक है। तो यहाँ देखिएगा Hindi व्याकरण, वाक्य रचना, तत्सम तद्भव शब्द, व्यापारिक अशुद्धियाँ, पर्यायवाची शब्द, विपरीत अर्थक शब्द, अ, पर्यायवाची शब्द हो गया। उसके बाद अनेक शब्दों के, अ, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, रिक्त स्थान, गद्यांश, पद्यांश। English में देखिएगा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, सेंटेंस रीअरेंजमेंट है, फिल, अ, फिल अप मतलब फिलिंग इन द ब्लैंक्स हो गया। उसके बाद कॉमन एरर हो गया, preposition, idioms, phrases, synonyms, article. उसके बाद शिक्षण, शिक्षण अभियोग्यता। सबसे पहले देखिएगा aptitude, aptitude, interest, attitude, profession. उसके बाद देखिएगा लीडरशिप क्वालिटीज और ग्रुप मैनेजमेंट। उसके बाद देखिएगा Meaning and definition of adjustment, उसके बाद देखिएगा आप इंटरपर्सनल स्किल, उसके बाद जनरल अवेयरनेस, रीडिंग, यहाँ देखिएगा विद्यालय से संबंधित सामाजिक मुद्दों के बारे में सामान्य जागरूकता, ठीक है। उसके बाद देखिएगा रीजनिंग, रीजनिंग में देखिएगा एनालॉजी टेस्ट है, ऑडमैन आउट है, उसके बाद संबंध ज्ञात करना मतलब ब्लड रिलेशन होगा, उसके बाद missing number, letter number series हो गया, जम्बलिंग हो गया, सिलोलिज्म हो गया, उसके बाद numerical ability, statement conclusion, logical problem, यहाँ निष्कर्ष निकालना, उसके बाद arrangement the statement in sequential form, उसके बाद embedded figure, completion figure, grouping of identical figure, ठीक है। उसके बाद यहाँ सबसे पहले आप देख सकते हैं कि सबसे पहले इन्होंने Jharkhand b.ed के प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व किया है। दोस्तों प्रिंटिंग क्वालिटी इस बुक का अच्छा है, प्रिंटिंग क्वालिटी आपको बोल्ड देखने को मिलेगा, जो क्वेश्चन है उसको उन्होंने बोल्ड कर दिया है। और यहाँ पे चार ऑप्शन, ये बिल्कुल रियल पेपर है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं पहले खंड में आपको पंद्रह नंबर का Hindi देखने को मिल जाएगा, ठीक है, पंद्रह नंबर का Hindi. उसके बाद आपको English देखने को मिल जाएगा। English में आप देख सकते हैं कि English में यहाँ तीस नंबर का English मतलब पंद्रह क्वेश्चन English के पूछे गए। शिक्षण अभियोग्यता में आप देखिएगा, शिक्षण अभियोग्यता में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है। एक उत्तम शिक्षक है वह है, अब ऑप्शन के हिसाब से आप अपने मन से भी बता सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है ये टॉपिक है। तो यहाँ से आप देखिएगा इकतीस से लेके इकतीस से लेके आप देखिएगा सत्तर क्वेश्चन है, मतलब लगभग चालीस क्वेश्चन आपसे शिक्षण अभियोग्यता से पूछा गया, मतलब टीचिंग के बारे में पूछा गया है। तो टीचिंग के बारे में जो भी क्वेश्चन पूछा गया है कि सभी बेसिक क्वेश्चन है और इन सभी क्वेश्चन को आप अपने नॉलेज के हिसाब से सही कर सकते हैं। उसके बाद रीजनिंग यहाँ दिया गया है, तो रीजनिंग में आप देखिएगा रीजनिंग में कुल कितने क्वेश्चन है यहाँ पे सौ क्वेश्चन आपको रीजनिंग में कुल मिला के तीस क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप आसानी से रीजनिंग में तीस कर सकते हैं, English में पंद्रह कर सकते हैं और Hindi में पंद्रह कर सकते हैं। और शिक्षण अभियोग्यता में मान लीजिए कि चालीस में से पच्चीस तीस सही कर सकते हैं, ठीक है। तो आसानी से आप Jharkhand b.ed के एग्जाम में लगभग सत्तर अस्सी नंबर ला सकते हैं और सत्तर अस्सी नंबर लेके आएंगे तो आपका रैंक बहुत अच्छा बन जाएगा। अब यहाँ देखिएगा उत्तर व्याख्या यहाँ देखने को मिल जाएगा, उत्तर व्याख्या डिटेल सॉल्यूशन आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी आंसर है, आंसर की पहले दिया गया, उसके बाद डिटेल सॉल्यूशन सौ के सौ क्वेश्चन का दिया गया है। और मैं बता दूं यहाँ नेगेटिव मार्किंग होता नहीं है, तो यहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब पूरे के पूरे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। और यहाँ जो भी सॉल्यूशन आप देख सकते हैं डिटेल में है और आपको एक एक क्वेश्चन से दो तीन क्वेश्चन भी तैयार हो जाएंगे। अच्छे सॉल्यूशन जो दोस्तों है बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है यहाँ पे।
ठीक है, बेहतर सॉल्यूशन है, ठीक है। शिक्षण अभियोग्यता का देखिएगा कितने डिटेल में और कितने अच्छे तरीके से इन्होंने समझाया हुआ है, ठीक है। रीजनिंग का सॉल्यूशन देखिएगा, रीजनिंग का सॉल्यूशन स्टेप वाइज इन्होंने दिया हुआ है, अच्छे तरीके से दिया हुआ है, आपको किसी को भी समझने में दिक्कत नहीं होगा। सॉल्यूशन में दोस्तों कोई कमी नहीं है इस बुक के सॉल्यूशन में, ठीक है। आप देख सकते हैं कोई भी आप सॉल्यूशन देख लीजिए, ठीक है। आगे दोस्तों देखिएगा Hindi व्याकरण आपको देखने को मिलेगा। Hindi व्याकरण में आपको मौलिक ज्ञान देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पे मौलिक ज्ञान हो गया और मौलिक ज्ञान मतलब Hindi व्याकरण देखने को मिल जाएगा। और Hindi व्याकरण में जो थ्योरी आपको देखने को मिलेगा वो भी बहुत ज़्यादा बेहतर थ्योरी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं थ्योरी एक एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से बेसिक तरीके से यहाँ समझाने की इन्होंने कोशिश की है, ठीक है, इस बुक के अंदर। और यहाँ पे कोई भी कमी नहीं है। साथ में आप जैसा आप देखेंगे थ्योरी ख़त्म होने के बाद परीक्षा उपयोगी प्रश्न भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे कुल मिला के आप देख सकते हैं पचपन क्वेश्चन है और पचपन क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर की आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरह हर एक टॉपिक के टॉपिक को कवर किया गया है। जैसे अगला टॉपिक है वाक्य रचना। वाक्य रचना को पहले समझाया गया है, उसके बाद आप देख सकते हैं परीक्षा उपयोगी प्रश्न यहाँ देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आप देखिएगा तत्सम एवं तद्भव शब्द है, तो यहाँ देखिएगा तत्सम तद्भव को बहुत अच्छे तरीके से पहले समझा दिया गया है। उसके बाद हर एक टॉपिक के बाद आपको परीक्षा उपयोगी प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा दोस्तों कि परीक्षा उपयोगी प्रश्न है और टॉपिक खत्म होने के बाद इन्होंने दे दिया। साथ के साथ आपका थ्योरी के साथ साथ आपका क्या होगा, प्रैक्टिस हो जाएगा। बहुत से बुक होते हैं जिनमें आपको केवल थ्योरी देखने को मिलेंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते हैं, बट इस बुक के अंदर हर एक पहलू को इन्होंने ध्यान दिया हुआ है और अच्छे तरीके से हर एक चीज़ को यहाँ पे कवर किया गया है, ठीक है। कुछ भी आपका छूटेगा नहीं। पैसेज आप देख सकते हैं, पैसेज को अच्छे तरीके से इन्होंने दिया हुआ है। उसके बाद आप देखिएगा English, English में आप देखिएगा English में भी जो भी टॉपिक है उनको अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है। हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको देखने को मिल जाएगा, डिटेल सॉल्यूशन अच्छे तरीके से देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले इन्होंने क्वेश्चन दे दिया है, यहाँ पे अलग अलग ये पैसेज है तो पैसेज में दस पैसेज दे दिया। उसके बाद जो आंसर किया है उसको देने के बाद हर एक आंसर को इन्होंने एक्सप्लेन किया है कि कोई आंसर है तो क्यों है और क्या होगा, हर एक चीज़ को इन्होंने अच्छे तरीके से बताया हुआ है, ठीक है। तो English भी इन्होंने अच्छे तरीके से कवर किया है और English खत्म होने के बाद, टॉपिक खत्म होने के बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इन्होंने दिया है, साथ में आंसर की भी इन्होंने दिया हुआ है। तो बुक में दोस्तों कोई चीज़ की कमी नहीं है। और यहाँ पे देखिएगा आंसर की एक्सप्लेनेशन आपको देखने को मिल जाएगा और नंबर ऑफ क्वेश्चन अच्छे हैं, ठीक है। हर एक टॉपिक के बाद आपको English में भी देखेंगे कि आपको क्वेश्चन आंसर देखने को मिलेगा। कॉमन एरर में देखिए कितने अच्छे तरीके से हर एक चीज़ को समझाया गया है। ग्रामेटिकल पहलू को यहाँ समझाने की इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से कोशिश किया है कॉमन एरर में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी ग्रामर का यूज होता है कॉमन एरर में होता है, ठीक है।
उसके बाद आप देखिएगा आंसर को एक्सप्लेन इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है। आइटम्स फ्रेजेज हो गया, आइटम्स फ्रेजेस को इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ समझाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पे आगे सिनोनिम्स एंटीनोम्स हो गया, सिनोनिम्स एंटीनोम्स को इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया है। और मैं आगे दिखाता हूँ आपको यहाँ पे ये शायद शिक्षण अभियोग्यता हो गया, तो शिक्षण अभियोग्यता में भी सेम उसी तरह से आप देख सकते हैं। ये व्यवसाय है, पहले समझाया गया व्यवसाय क्या होता है, हर एक पहलू को समझाया गया। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे, उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे व्यवसाय से रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद आप देखिएगा, उसके बाद आगे देखते हुए, आगे दोस्तों देखते हैं रीजनिंग के टॉपिक को। तो रीजनिंग में आपको देख सकते हैं पहला टॉपिक है, पहला टॉपिक आपको समझाया गया है एनालॉजी टेस्ट क्या होता है और कैसे क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद आपको अभ्यास प्रश्न दिया गया है, ठीक है, एग्जाम्पल दिया गया है, समझाया गया बेसिक है। उसके बाद अभ्यास प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे देखेंगे आंसर की के बाद डिटेल सॉल्यूशन, क्योंकि रीजनिंग के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए डिटेल सॉल्यूशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ देखिएगा, आगे देखिएगा वर्गीकरण हो गया, वर्गीकरण आप देखेंगे, वर्गीकरण पहले समझाया गया, उससे रिलेटेड अभ्यास क्वेश्चन है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि आंसर की के बाद डिटेल सॉल्यूशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसी तरह आप देख सकते हैं दोस्तों, टॉपिक पहले समझाया गया, उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको इस बुक के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो इस बुक में दोस्तों लगभग मेरे हिसाब से 300 पेज होना चाहिए, मिनिमम 300 पेज होना चाहिए। मैं दिखा देता हूँ नंबर ऑफ पेज आपको। 55 पेज आप देखिएगा Hindi में, 8 पेज आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, मतलब पचपन आठ है तिरसठ हो गया। उसके बाद सैंतालीस लगभग 50 पेज मान लीजिए तो 110 पेज हो गया, 110 है। और शिक्षण अभियोग्यता में आप देखिएगा 52 पेज है, तो 110 से 160 मान लीजिए, और यहाँ पे लगभग 200 पेज आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। दो सौ, दो सौ से ढाई सौ पेज आपको देखने को मिलेगा, 210 220 पेज आपको देखने को मिलेगा। बुक दोस्तों बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, ठीक ठाक है। और इतने कम समय में, केवल एक महीना आपके पास बात, एक महीना बचा हुआ है, तो इतने कम समय में आप इससे बुक से अच्छे तरीके से आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिएगा इस बुक का जो एमआरपी है मैंने बता दिया दो सौ उनचास रुपये, जिस पे आपको ऑनलाइन ऑफलाइन डिस्काउंट मिल जाएगा। इनके और भी बुक आते हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि बीएड ये यूपी का शायद होगा, तो कला वर्ग हो गया। उसके बाद देखिएगा ये अलग-अलग सब्जेक्ट के बुक निकालते हैं, सीटेड सीईटी का बुक हो गया, सी टी बी एड, उसके बाद बिहार प्रधानाध्यापक है, ठीक है। उसके बाद एस एस सी जी डी हो गया, कांस्टेबल हो गया, सी एस एस एल हो गया, मल्टीटास्किंग हो गया, सामान्य अध्ययन मतलब जीके का बुक आता है, उसके बाद ट्रिपल सी का बुक आता है, Hindi हो गया, बिहार है सामान्य ज्ञान, झारखंड है सामान्य ज्ञान, रीजनिंग, सहायक अध्यापक है, सहायक अध्यापक है, मतलब और भी बुक इनके मिल जाएंगे, ठीक है। Chakshu Publication के जो बुक होते हैं दोस्तों अच्छे होते हैं, आप इस बुक को ले सकते हैं, बुक में कोई कमी नहीं है। अगर आप लोग के मन में कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.